Hey guys welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और गर्मियों में अपना पूरा ध्यान रख रहे होंगे। तो मैं आज आप लोगों को अपना डेली केयर रूटीन दिखा रही हूँ। बस जो भी मैं नहाने के बाद हल्का फुल्का जो भी मैं मेकअप करती हूँ, मैं आप सभी के सामने अब दिखा रही हूँ। तो मैंने सबसे पहले लगाया सनस्क्रीन लोशन, क्योंकि गर्मियों में सबसे ज़्यादा ज़रूरत इसकी होती है। हम बाहर निकले या ना निकले, लेकिन मैं घर में ज़रूर भर भर के सनस्क्रीन लगाती हूँ। और उसके बाद से मैंने ये लगाया थोड़ा सा क्रीम, मैं इसे डॉट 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 करके मैं थोड़ा थोड़ा इसे लगा लूँगी। उसके बाद से मैं डेली जो एक महिलाएँ करती है, सिंदूर, बिंदी, लिपस्टिक, बिंदी, ये सब मतलब मैं जो भी कर रही डेली मैं करती हूँ अपने पर्सनल, वो मैं आज आप लोगों को दिखा रही हूँ। आप ब्लॉग में बने रहिएगा। मैं वॉइस ओवर करके मैं अभी आप लोगों को समझा दे रही हूँ, लेकिन मैं आगे वॉइस ओवर नहीं करूँगी। आप लोग खुद ही मेरे सारे रूटीन को आप लोग देखिए, समझिए और इन्जॉय कीजिए। और इसमें जो कुछ भी मैं आईब्रो पेंसिल फिल करती हूँ, क्योंकि हमारे आईब्रो बहुत ही भूरे भूरे हैं, तो फिर ऐसे ना समझ में मतलब भूरे भूरे दिखते तो अच्छे नहीं लगते हैं, तो मैं काले करने के लिए मैं आईब्रो पेंसिल यूज़ करती हूँ।
मुझे मुझे लगा दोगे? मुझे ऐसे लगा दो, ऐसे लगा दो मुझे। मुझे लगा दो। लगा दो मुझे। दो हम लगा दे, दो हम लगा ले, हम लगा ले, इसमें देख के हम लगा ले। ये दे दो मुझे, ये ये एक वाला। अभी देंगे, देंगे इसको, अभी देंगे। वो तो, वो तो तुम लगाओगे, तुम लगाओगे, इसमें लगाओगे देख के। मेरे को इसमें लगा दो। हाँ? चल रहा है, सब कुछ चल रहा है। हाँ, ऑन है। मुझे लगा दो, मुझे, मुझे यहाँ पे लगा दो, यहाँ पे लगा दो। हाँ? बाबू को लगाएगा। दो बाबू को काजल लगा दे। काजल लगा दे बाबू को। दो लगा दे। ये एक लो, एक मेरे को दो, इसमें हम लगाए तब तक। तुम, अरे मेरा मुँह काला कर दोगे। तुम मेरा मुँह काला कर दोगे। दीदी को लगाओगे। इससे लगाओ, इससे। इससे लगाओ, ये दो तब लगा। ये दो लगा यार। तू जाएगा, तू जाएगा। ये ये लो, ये लो, ये लो। ये पूरा करो। है, बहुत कुछ है, मेरा सारा मेकअप है इसमें। ये दो तब तक लगाए। देखना बाबू दो है ना। अरे बेटा काजल बहुत जल्दी टूटता है। ये लो तुम इससे खेलो। चेंज पे चेंज, एक्सचेंज। और दो। इसका ढक्कन बेटा। अरे पूरा निकालो नहीं।
देख, पूरा मेरा सारा सिंदूर बिंदी लेकर के बैठा हुआ है, तब जाके माना हुआ है। इसके पापा काम कर रहे हैं और परेशान कर रहा है ये सबको। काजल है बेटा, दो तुमको लगा दे, तुमको काजल लगा दे इसमें आँख में, देखो हम लगाए हैं, लगा दे तुमको।
नहीं।
हाँ काजल लगेगा बाबू?
नहीं।
टूस टूस कर देंगे, टूस टूस टूस।
नहीं।
हाँ दो कर दे पीहू, लो तुम दिखाओ, देखो बाबू काजल लगा दे हम।
नहीं। ठीक है। कैसे दिखाए मैं?
ऐसे अभी काटेगा तुमको। बहुत परेशान कर रहा है सब सारा दिन। और आज हम जा रहे हैं अपने बालों में ऑयल लगाने, बहुत ज़्यादा मेरे बाल उलझ गए हैं। तुम मेरा सब खराब कर रहे हो, गंदू गंदू ये।
कौन? कौन?
चलिए फ्रेंड्स, हम मिलते हैं थोड़ी देर बाद। पहले इसको हम, हमको पहले इसको सिखा ले, उसके बाद पहले इसको पीटेंगे। ब्लॉग में बने रहिए आप लोग।
सब्सक्राइब शेयर सब कुछ।
तो गाइस हमने देखिए नेल पेंट लगा लिया है। देखिए मेरे नेल कैसे लग रहे हैं। अभी बहुत ही बड़े-बड़े मेरे नेल रहते हैं, लेकिन मैंने अभी कुछ दिन पहले इसको काट दिया है। जब भी कुछ पता नहीं क्यों मेरे साथ एकदम अजीब सा होता है, थोड़ा सा मुझे परेशानी या टेंशन होती है और मेरे नेल अपने आप ही टूटना शुरू हो जाते हैं। मुझे काटना भी नहीं पड़ता, जड़ से एकदम थोड़ा सा टूट जाए कि एकदम यहाँ से है तो फिर वो पूरा ही तोड़ना ही पड़ जाता है। लेकिन फिर अब थोड़े थोड़े बढ़ रहे हैं। तो मैंने बहुत दिनों से नेल पेंट नहीं लगाया था, एकदम नेल ख़राब लग रहे थे, टाइम नहीं मिल पाता है डेली डेली ये सब करना। तभी बच्चे स्कूल से आए नहीं हैं तो थोड़ा सा मेरे पास टाइम था, तो मैंने सोचा कि चलो ये काम मैं निपटा ले रही हूँ। इन सब चीज़ों के लिए टाइम नहीं हो पाता है। और इस नाखून में तो बिल्कुल नाखून बढ़ता ही नहीं है मेरा, एकदम इतनी इतनी सा नाखून आता है, देखिए। और इसमें देखिए, अभी बच्चे थोड़ी देर में आएँगे, उसके बाद से देखिए क्या होता है। चीकू बहुत परेशान कर रहा है, अभी पिटा करके गया है छत पर सोने के लिए, उसको उसकी मम्मी लेकर के गई है। जानते हैं बाहर गाड़ी रखा हुआ ना, जब भी आ रहा है नीचे ना, सिर्फ़ गाड़ी पे ही चढ़ रहा है, गाड़ी पे। डर लग रहा है ना कि गाड़ी पर से मतलब पाँच मिनट के लिए भी आँखें इधर उधर हुई तुरंत गिर जाएगा तो चोट लग जाएगा, लेकिन उसको बिल्कुल भी डर ही नहीं लग रहा है। चलिए आप ब्लॉग में बने रहिए, बच्चे अभी आने ही वाले हैं। मैं चल रही हूँ किचन में, अभी मैं देखती हूँ क्या करती हूँ, जो भी करूँगी आप सबके साथ मैं शेयर करूँगी। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। वॉच टाइम नहीं बढ़ रहा है, मेरे सब्सक्राइबर मतलब बढ़ रहे हैं, लेकिन वॉच टाइम बहुत बहुत ही कम है। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी वीडियो दे रहा है, देख रहा है, फुल फुल वॉच किया कीजिए, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। बहुत जल्द हम लोग भी आगे बढ़ेंगे। अगर आप लोग हमारे साथ रहेंगे तो एक ना एक दिन हम लोग भी ज़रूर ही कामयाबी मिलेगा। अभी तो संघर्ष का समय है, संघर्ष कर रहे हैं, देखते हैं कब तक ये संघर्ष जारी रहती है। लेकिन रिक्वेस्ट है आप सबसे फुल फुल वॉच किया कीजिए। मिलते हैं अभी आप सबसे थोड़ी देर में।
क्या हो रहा है मम्मी जी? बॉटल की साफ़ सफ़ाई। इतने सारे आलू रखे हैं।
तो गाइस अब गर्मियाँ बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है तो बच्चे फ्रीज़ कप में पानी, ठंडा पानी पीने के लिए ज़िद कर रहे हैं। तो मैंने बहुत दिनों से, मैंने ठंडी से ही बॉटल को रख दिया था, साफ़ नहीं किया था। तो फिर अब लग रहा है कि जैसे फ्रिज में पानी रखना ही पड़ेगा। तो अब मैं पूरे बॉटल को अच्छे से सफाई मैं कर दे रही हूँ ताकि उसमें कोई स्मेल या कुछ भी ना रह जाए। अब बच्चे गर्म पानी, ऐसे फ़िल्टर का पानी एकदम ही गर्म हो जा रहा है, क्योंकि वो टंकी से ही पानी आता है और टंकी का पानी तो जैसे लग रहा है कि खौल रहा है, इतना गर्म पानी हो जा रहा है। तो अब फ्रिज में पानी रखना पड़ेगा, इसके लिए मैं सारी बॉटलों की अच्छे से मैं क्लीनिंग कर रही हूँ। और ये जो नीचे आलू रखा हुआ था वो आलू हमारे घर से आया हुआ था। अभी हम घर गए थे तो वहाँ से हमारे घर आलू मतलब खेतों में होता है, तो मेरी मम्मी दी थी, तो वही आलू अभी नीचे रखा हुआ, वो भी मतलब इतनी गर्मी की वजह से सूखने जैसा लग रहा है। और इस साल तो मतलब एक बाएक गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी अभी बढ़ गई है। अभी तो ये अप्रैल का महीना चल रहा है, इसके बाद अभी मई जून में पता नहीं क्या होने वाला है, सोच करके ही डर लगता है। लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, जो होगा उसका तो सामना करना ही पड़ेगा। तो तो फ्रेंड्स मैं इस ब्लॉग को यहीं पे समाप्त करना चाहती हूँ। आप सबकी इजाज़त हो तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक आप अपना ध्यान रखें, अपने बच्चों का खास करके ध्यान रखें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.